NTV Time, जनता की बात, जनता के साथ।
गणपति घाट की नई सड़क में वाहनों पर अज्ञात बदमाशों ने वाहनों पर किया पथराव। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर की बदमाशों की तलाश। धार khargone जिले की सीमा क्षेत्र में स्थित गणेश घाट में मंगलवार देर रात्रि गणपति घाट पर बनी नई सड़क पर से गुजर रहे वाहनों पर पथराव की घटना सामने आई। पथराव से वाहनों के कांच फूटी। जानकारी मिलने पर काकड़दा पुलिस मौके पर पहुंची। बाद में धामनोद पुलिस भी आई। जानकारी के अनुसार देर रात्रि करीब 11 बजे कुछ वाहन चालकों ने काकड़दा चौकी पर सूचना दी कि घाट पर बनी नई सड़क पर वाहनों पर अज्ञात बदमाश पथराव कर रहे, जिस पर तुरंत ही काकड़दा चौकी प्रभारी मिथुन चौहान मय स्टाफ के साथ बताई जगह पर पहुंचे। घटनाक्रम ढाल की बनी नई सड़क पर आगे 4 किलोमीटर दूर की है। वहां के एक घाटी से पथराव की सूचना मिली थी। बताया कि वाहनों पर पथराव में 2 बसें और 3 कार के कांच फूटे थे। घबराए लोग वहां नहीं रुके और तुरंत वहां से निकल गए। कुछ बस वालों ने चौकी पर सूचना दी। मौके पर धामनोद थाना प्रभारी संतोष दूधी भी पहुंचे और दोनों टीमों ने आसपास सर्चिंग की। काकड़दा थाना प्रभारी मिथुन चौहान ने बताया कि मौके पर कुछ वाहनों के फूटे कांच भी पड़े थे। आसपास घाटी पर भी तलाश हुई, लेकिन कोई अज्ञात आरोपी नहीं दिखा। मिथुन चौहान ने कहा कि ये गंभीर मामला है, आगे से पेट्रोलिंग बढ़ाई जाएगी। वैसे घाट की बनी नई सड़क पर अभी रात्रि में काफी अंधेरा रहता है, यहाँ अभी विद्युतीकरण नहीं हुआ है। अंधेरे का फायदा उठाकर भी कुछ लोग बदमाशी कर रहे हैं, इस पर ध्यान देना जरूरी है, अन्यथा बड़ी घटना भी हो सकती है। NTV time के लिए khargone से जितेंद्र सिंह चौहान की रिपोर्ट।
क्या नाम आपका?
जगदीश गुप्ता।
कहाँ रहते हो?
मुंबई में।
क्या वो घटना आपके साथ अभी?
सो रहा था तो गाड़ी के किसी ने पत्थर मारा तो कांच फूट के हाथ पे लगा।
कहाँ लगी आपको?
इधर।
कहाँ से कहाँ जा रहे हैं आप?
इंदौर से मुंबई।
सर, रात्रि में गणपति घाट की नई सड़क पर कोई बसों पर पथराव का मामला आया है।
कल रात करीबन 11 बजे दो यात्री बस चौकी काकड़दा तरफ आई थी। उन्होंने सूचना दी कि सर जो नया एबी रोड बना है वहाँ पर पथराव हुआ है, जिससे गाड़ी के कांच फूटे हैं। सूचना मिलते तत्काल ही FRB के साथ में काकड़दा का पुलिस फोर्स और मैं रवाना हुआ था। मौके पर गए तो घटनास्थल धामनोद क्षेत्र का होना पाया गया, जहां पर गाड़ियों के कांच टूटे फूटे पड़े थे। धामनोद क्षेत्र का होने से थाना धामनोद के TI साहब को और पुलिस को अवगत कराया गया, जो मौके पर आए और पास में ही वहाँ पर एक घर पर मान का कार्यक्रम चल रहा था। संभावित है कि किसी शराबी ने ये हरकत की है, कोई लूटपाट की घटना नहीं हुई है। हमारी गाड़ी पेट्रोलिंग कर रही है लगातार, अगर कोई ऐसी सूचना मिलती है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। मैं मिथुन चौहान, चौकी प्रभारी, चौकी काकड़दा।
हाँ सर।
हाँ। कल रात को करीब 9 बजे सूचना मिली कि घाट बाईपास पर कुछ पथराव हुआ है। तत्काल हमारी 100 डायल मौके पर पहुंची, हम भी मौके पर पहुंचे थे। मालूम चला कि वहां पर कोई सुखराम के घर पर एक मान का कार्यक्रम था, जहां पर काफ़ी लोग मेहमान आए थे। वो वहाँ रोड से गुजर रहे थे, किसी बस वाले ने तेज रफ्तार में गाड़ी निकाली तो उन्होंने पत्थर मारे हैं। बाकी लूटपाट जैसी कोई वारदात नहीं हुई है। पत्थर लगने से एक बस का कांच फूटा है और इसके लिए हमने तुरंत सर्चिंग चालू करवा दी है।